नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर से अपने यूटूब चैनल विकाओ मकान और होम फोर सेल चैनल पर तो साथियों जहां पर हम आपके लिए लेकर आच चुके हैं, बहुत ही कम बजट में आपके लिए मकान लेकर तो दोस्तो अगर आप इस बने हुए मकान के बारे में पूरे तथा कमपले जानकारी को हासिल करना चाहते हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि मकान कहां पर विकाओ है, मकान की location क्या है, मकान का price क्या है तो सारी जनकारी मैंने आपको इसी छोटी सी वीडियो के माधिम से दे दी है और आप लोगों से एक बहुत छोटी सी रिक्वेश्टे की हमारी इस वीडियो को सुरू से लेकर अंतक देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइबशन बिल्कुल फिरी होता है नीचे आपको सस्क्राइब कलर का बटन दिख रहा होगा उस पर अपनी उगली प्रस करें विल आइकन की घंटी का बटन दमाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आने वाले नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचेगी हो सकता हो कि अगली नोटिफिकेशन या अगला वीडियो आपके लुकेशन का हो आपके सहर का हो या हो सकता हो आपके मकान के बगल का हो क्योंकि हर रोज की तरह हमारे पास ने ने मकान की जानकारी आती रहती है और रोज की तरह हम दो तिन मकान रोज सेल किया करते हैं तो सर अगर आपको भी मकान की आओ सकता है आपको भी फैमली को मकान चाहिए तो आप हमारी वीडियो को देखते नहीं तो आपका समय ज़्यादा नावर बात करते हुए हम आपको दे देते हैं इस बने हुए मकान के बारे में पूरी तथा कंप्लीट जानकारी के बारे में तो जनाब यहाँ जो मकान आपको दिखाया जा रहा है आपकी मोबाईल की स्क्रीन पर चलाया जा रहा है यही मकान विकाओ है सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मकान की लोकेशन के बारे में जो कि यह मकान कहाँ पर विकाओ है मकान की लोकेशन क्या है उसकी जानकारी हम आपको दे देते हैं सर यहाँ जो मकान है ये मकान आपको उत्तरा खंड राज में बना हुआ देखने को मिल जाता है उत्तरा खंड राज में ये मकान आपको हल्दवानी डिस्टिंग में बना हुआ देखने को मिल जाता है हल्दवानी डिस्टिंग में ये एक जगा है जहां का नाम रानीपुर है रानिपुर के जश्ट साइद गोदावरी गोदाम के जश्ट पीछे मकान यह मकान आपको देखने को मिल जाता है जो कि बात कर ली जाए इस मकान के प्राइस के बारे में तो ओनर ने इस विकाव मकान का प्राइस सिर्फ और सिर्फ 18 लाक रुपे रखा जो कि 18 लाक की कम कीमत में यह मकान अपना अरिजेंट सेल करवाना चाहते हैं तो सर अगर आप इतने बजट में यह मकान परचेस कर सकते हैं मकान खरी सकते हैं आपके पास इतना बजट अवलेवल है तो आप इस मकान को बड़ी ही आसान तरीके से खरी सकते हैं कैसे खरी सकते हैं आगे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सबसे पहले इस मकान के बारे में थोड़ी सी जनकरी हम आपको और दे देते हैं जैसा कि मैंने बताया कि इस मकान में आपको सर 5 बने हुए रूम देखने को मिल जाएंगे जो कि 15 फिट का एक बना हुआ दो वेड रूम, किचन बाथ रूम, ट्वालेट वास रूम, डेरिंग एरिया हाल और गाड़ी पार्किंग की शिब्धा इस मकान में आपको दी गई है वहीं पर पानी की विवस्ता जो है आपको समर सिवल के माधम से प्राप्त हो जाएगी इस मकान के साइड के रास्ते के बारे में बात कर लेते हैं जो कि लगफ़घ दर्सफिर्ट चोड़ा है जहाँ पर आप अपनी टू वलर वा फोर वलर गारी इस मकान तक बड़े ही आराम से पहँचा सकते हैं, ले जा सकते हैं आने जाने के लिए भी आपको किसी भी प्रकार की कोई कढ़नाई, कोई भी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ेगा वहें पर बात कर लेते हैं सर इस विकाव मकान की location तो हमने बता दी है mentality के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं इस मकान की क्रियाल्टी जो है सर बहुत ही अच्छी है जो कि आप वीडियो के माधिम से देख रहे हैं इस मकान में सर आपको सोफा सेट के साथ साथ ऐसी कूलर फ्रीज टीवी वासिंग मसीन ये सब कुछ आपको इस मकान में देखने को मिल जाता है लाइटिंग की वस्ता के बारे में बात करें तो लाइटिंग इसमें आपको लीडी वल्फ के साथ लाइटिंग भी लगी हुई देखने को मिल जाती है मकान के चत पर आपको सर पंद्रा सु लीटर की पानी की टंकी भी लगी ही देखने को मिल जाएगी और वहीं पर बात कर लिजाए सर मकान में प्राप्त हो जाएगी मार्केट यहां से आपको दो किलो मेटर की दूरी पर देखने को मिल जाता है और सर अगर आप हमारे चैनल के माध्यम से अपना कोई भी मकान प्लोट जमीन को सेल करवाना चाहते हैं बेचना चाहते हैं आपके प्रॉपरिटी की इच्छी की मन नहीं मिल पा रही है तो आप हमारे चैनल पर विजिट करके अपने एक प्रॉपरिटी की छोटी सी वीडियो मना कर हमारे कॉंटेक्ट नमबर पर सेंड कर दें ताकि वह वीडियो हम अपने चैनल पर अपलोड करके अपने दर्सकों को दिखा सके और आपकी प्रॉपर्टी सेल हो जाने के बाद आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा आपकी वीडियो हमारे चैनल पर फिरी में अपलोड कर दी जाएगी तो सर तब तक के हम आपसे इस विकाओं मकान से अलविदा चाहते हैं मिलते हैं किसी अन्य विकाओं मकान के साथ वा किसी अन्य सस्ते विकाओं मकान के साथ तब तक के लिए दोस्तों जाहिंद वन्देश